Hello students, welcome to Geometry School. Students, 2000 GK current affair questions की महायज्ञ सीरीज है और आज हम करेंगे आहुति नंबर 13। आहुति नंबर 13 है, यज्ञ है, चलता रहेगा। 3 दिसंबर को RIMC का एग्जाम है, RMS की डेट भी फाइनल हो चुकी है। 18 दिसंबर को RMS का एग्जाम है, 8 जनवरी को sainik school है। अब तो भाई सारे एग्जाम नजदीक आ चुके हैं, तो अब तो सारों का यज्ञ करना पड़ेगा। लेकिन फिलहाल बात करेंगे हम RIMC का एग्जाम है, बहुत बड़ा एग्जाम है। 3 दिसंबर को 75 मार्क्स की, 75 मार्क्स के जनरल नॉलेज आती है और उसमें 38 मार्क्स लेके आने हैं। 38 मार्क्स बहुत मुश्किल है, इतना आसान नहीं है 38 मार्क्स लेके आना। अगर मैं बात करूँ करंट अफेयर्स की अलग सीरीज आती है हमारी, साइंस की भी अलग है और ये कंबाइन है, स्टैटिक जीके, हिस्ट्री, पॉलिटी सब इसमें आ जाती है। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है और सारी चीज़ों को आप देख रहे हैं, करंट अफेयर्स वगैरह सबको, तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपका किसी भी कंडीशन में सिलेक्शन यहाँ से आपका नहीं रुकेगा। क्लियर, यहाँ से आपका सिलेक्शन नहीं रुकेगा, आप इंडिविजुअली फेल नहीं होंगे, चाहे आप कुछ भी हो जाए, इंडिविजुअल फेल आप नहीं होंगे। आपको आराम से 50 से 60 नंबर आपको आराम से मिल जाएंगे। चलिए भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिए। क्यों जरूरी है ये सब करना है? क्योंकि देखो सीरीज आती है, आहुति आती है, और आहुति जैसी आती है उसको आपको तुरंत ही डाल लेना है, तुरंत ही आहुति को यज्ञ में डालिए। अगर ऐसा करेंगे तो फिर सारे क्वेश्चन इकट्ठे नहीं होंगे एक साथ, फिर मुश्किल नहीं आएगी। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सारे क्वेश्चन को देखना। मैं 50 क्वेश्चन आपको डायरेक्ट कराता हूँ और 50 क्वेश्चन एक्स्ट्रा कराता हूँ, साथ साथ 100 क्वेश्चन के आसपास एक सीरीज में हो जाते हैं, फिर उसमें सारी चीजें कवर हो जाती हैं आपकी। क्वेश्चनों का भंडार है भाई, क्वेश्चनों का भंडार किसके लिए है? देखो ये तमाम के लिए। आप क्या करिए, sainik school का 8 जनवरी को पेपर है, यहाँ महावीर वीर पैक इनको अवेल करिए और 1 से 1.5 महीने में इससे अच्छी तैयारी आपको कोई सा प्लेटफॉर्म नहीं कराएगा। ये 9th के लिए Ashoka pack, Kirti pack, Shaurya pack, इनको अवेल करिए। चिनूक और तेजस, देखो rastriya military school का एग्जाम 18 दिसंबर को है और अगर उस एग्जाम की आपको तैयारी करनी है तो भाई देखो एकदम से आप कोई लाइव क्लास ज्वाइन करेंगे ऐसा तो सिलेबस भी नहीं होगा, 2 चैप्टर होंगे आपके, फिर कुछ फायदा नहीं है। तो हमारे यहाँ लाइव क्लास भी है और ये कोर्सेज भी आप इनको अवेल करिए। ये रुद्रा पैक है और ये जगुआर पैक है, ये 9th class के लिए है। RIMC के लिए मॉक टेस्ट सीरीज है और ये पूरा कंप्लीट कोर्स है। अब तो 6 7 8 10 दिन बचे हैं, अब तो कुछ ज़्यादा नहीं है, जल्दी से जो करना है स्टेप लीजिए। देखिए भाई बच्चों, आप जाएंगे, आप RIMC का पेपर, sainik school का, इन सब एंट्रेंस एग्जाम का पेपर देने जाएंगे, आपको पता चल जाएगा आपका सिलेक्शन हो रहा है नहीं। अगर सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो बैग को आपको पैक करना है। पैक कहाँ के लिए? हमारे हॉस्टल के लिए। हॉस्टल में आइए, 100% गारंटी हम देते हैं आपको सिलेक्शन की। इतनी प्रैक्टिस कराई जाएगी, एग्जाम का जो फोबिया है ना, एग्जामोफोबिया, वही खत्म हो जाएगा और फिर ऐसा लगेगा कि एग्जाम तो कुछ भी नहीं है, एंट्रेंस में बैठोगे और धुआं उड़ा दोगे उस एग्जाम का। अगली बार का जो नेक्स्ट ईयर का एग्जाम होगा आपका सैनिक RIMC किसी भी एंट्रेंस टेस्ट के लिए, ठीक है। तो बच्चों आप आइए, एक बार ज्वाइन करिए हमारे हॉस्टल को, विजिट करिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ पैसे लेके आइए, पैसों का बैग लेके आइए और ज्वाइन कर लीजिए, नहीं, विजिट करिए एक बार फिर देखिए। चलिए आज का क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। Who among the following has written the book 3000 Histories Ordinary People Extraordinary Life? तो बुक है, इस तरह की बुक आती है भाई, इंपॉर्टेंट है। तो किन्होंने लिखी है? आपकी सुधा मूर्ति।
Clear, Sudha Murty, right answer is option number C. इनको भी नहीं भूल सकते, the God of small thing, ये बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, the God of small thing, ठीक है, स्मॉल थिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई इनकी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The principle of liberty equality fraternity, RIMC में इस तरह क्वेश्चन आते हैं भाई, कहाँ से अडॉप्ट किया गया कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा पार्ट। तो लिबर्टी इक्वलिटी फ्रेटर्निटी कहाँ से, किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन से? फ्रांस। आपको पता है फ्रेंच रिवॉल्यूशन में इस तरह की सारी बात हुई थी, तो यहाँ पे सारी चीजें हैं। अगर मैं बात करूँ पार्लियामेंट्री सिस्टम की, तो यूनाइटेड किंगडम से पार्लियामेंट्री सिस्टम और सिंगल सिटीजनशिप, जो सिंगल सिटीजनशिप है और पार्लियामेंट्री सिस्टम है, लोकसभा राज्यसभा जो हमारे यहाँ होते हैं, ये कहाँ से? यूनाइटेड किंगडम से। और आयरलैंड से DPSP directive principle of state policies, ठीक है, जो राज्य की भलाई के लिए काम है, DPSP को कहाँ से? आयरलैंड से। आयरलैंड की कैपिटल क्या है? डबलिन। फ्रांस में यूनेस्को का हेडक्वार्टर है, पेरिस है इसकी कैपिटल, यूनाइटेड किंगडम। लंदन है कनाडा, कनाडा की कैपिटल क्या है आपकी? Ottawa, Ottawa. Clear, ये भाई आपका याद रखना इस तरह की चीजें। कनाडा और कनाडा और USA largest land border share करते हैं 49 डिग्री पैरेलल, ये भी इंपॉर्टेंट है। चलो आगे चलते हैं। B is the right answer. Which of the following was included by Constitution 86th Amendment Act 2002 में 86 अमेंडमेंट संशोधन आया था कॉन्स्टिट्यूशन में, उसमें क्या इंक्लूड किया गया था? तो क्या, elementary education as fundamental right. जो एलिमेंट्री एजुकेशन है, एलिमेंट्री एजुकेशन मीन्स 6 से लेकर 14 ईयर के बच्चों को कंपलसरी एजुकेशन प्रोवाइड करना, इसको बोलते हैं एलिमेंट्री एजुकेशन। तो इसको एक फंडामेंटल राइट बनाया गया था 21A, ये भी याद रखना आप, 21A के अंदर इसको एक फंडामेंटल राइट बनाया गया था। क्लियर, तो D is the right answer. Among the following was the first president of India Olympic Association. तो IOC India Olympic association की बात हो रही है, इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन नहीं है, इंडिया है। तो उसके पहले प्रेसिडेंट कौन थे? Sir Dorabji Tata. Sir Dorabji Tata, Jamshedji Tata के भाई दोराबजी, रतन टाटा के अगर कहें तो रतन टाटा के भाई हुए हैं, ये बेटे थे किसके? जमशेदजी टाटा के बेटे हैं दोराबजी टाटा और उनके भाई रतन टाटा। क्लियर। अब बात करते हैं, देखो एक तो हो गया इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, एक है इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? स्विट्जरलैंड, लोजेन में। कहाँ पे? स्विट्जरलैंड का शहर है लोजेन, वहां पे इसका क्या है? इसका हेडक्वार्टर है। और दूसरा इसके अभी चीफ कौन है? ये इंपॉर्टेंट है भाई, Thomas Bach, BACH, Thomas Bach. Clear, नाम याद रखना, थॉमस बाक। नोवेलिस्ट दामोदर मौजो बहुत इंपॉर्टेंट है, 57th Jnanpith award इन्होंने मिला है। किस लैंग्वेज में? कोंकणी। कोंकणी। क्लियर, इंपॉर्टेंट है भाई ज्ञानपीठ अवार्ड वगैरह। और ये दोनों साल के कोविड की वजह से साथ मिले थे, 56 भी साथ मिला था 2021 में 56। देखो भाई 2020 और 21 मीन्स दोनों के जो दोनों के ज्ञानपीठ अवार्ड है वो साथ मिले, 56वां और 57वां। तो 56वां 57वां किसको मिला? दामोदर मौजो। और 57वां किसको मिला? सॉरी 56 किसको मिला? असमीज राइटर नीलमणि फुकान, इसको भी याद रखना।
नीलमणि फूकान, ठीक है, नीलमणि फूकान, PHOOKAN, Nilmani Phukan, इनको मिला क्या 56 ज्ञानपीठ अवार्ड, और 57th किनको मिला? इनको। तो दोनों याद रखना क्योंकि दोनों को साथ मिले हैं, लेट मिले थे 2022 में दोनों को मिले, एक को 21 का, एक को 20 का। चलिए, I am no मसीहा, मैं मसीहा नहीं हूँ, ऑटोबायोग्राफी है, किसकी? सोनू सूद ने लिखी थी, कोरोना के टाइम इन्होंने बहुत हेल्प करी है, तब की है। The term follow on, सब समझ गए फॉलो ऑन किस में आता है, फॉलो ऑन किस में आता है, किसकी बात हो रही है? क्रिकेट की, क्रिकेट में यूज होता है फॉलो ऑन, ठीक है। आईपीएल की बात, आईपीएल 2022 ये आ सकता है भाई। आईपीएल का पूरा नाम है इंडियन प्रीमियर लीग। एक इसमें लखनऊ वॉरियर्स और गुजरात टाइटंस, दो टीम इंक्लूड हुई थी, टोटल 10 टीम हिस्सा ले रही है। किसने जीता इस बार का? गुजरात टाइटंस ने जीता। क्लियर। सबसे ज्यादा रन किसने बनाए? Jos Buttler। और सबसे ज्यादा विकेट किसने लिए? आपका युजवेंद्र चहल। क्लियर। तो ये सारी चीजों को याद रखना भाई, इस तरह का क्वेश्चन आने की चांसेस है। Among the following rivers not a tributary of Indus river system. तो इंडस रिवर सिस्टम में बेसिकली कितनी रिवर है? 5 है। कौन सी? सतलुज है, ब्यास है, रवि है, कोसी नहीं है। इसके अलावा में क्या है? झेलम है, चेनाब है, ये 5 सिस्टम में बनती है। तो कोसी है, कोसी नहीं है। तो कोसी को क्या बोलते हैं? सोरो ऑफ बिहार, कोसी। साथ में एक और है दामोदर, किसको बोलते हैं? सोरो ऑफ वेस्ट बंगाल। ठीक है, दोनों चीजों को याद रखना, sorrow of West Bengal, sorrow of Bihar. The God of small thing किसने लिखी है? वेरी इंपॉर्टेंट, किसने? अरुंधति रॉय ने। सलमान रुश्दी ने लिखी है मिडनाइट चिल्ड्रन। कौन सी? Midnight children. दोनों इंपॉर्टेंट है भाई, मिडनाइट चिल्ड्रन सलमान रुश्दी और Arundhati Roy, the God of small thing. The headquarter of national remote sensing centre, national remote sensing centre का हेडक्वार्टर कहाँ है भाई? Hyderabad. Hyderabad is the capital city of Telangana. Clear. Musi नदी के किनारे बसा है हैदराबाद, इसको भी याद रखना। मूसी, वो Musi river, understand, Musi river के हुगली नदी के किनारे आपका क्या है? ये आपका ये है। The salt सत्याग्रह कब? 12 मार्च 1930। क्लियर, 12 मार्च 1930। चलिए, वो among the following is credited with popularising the catch phrase इनकलाब जिंदाबाद। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? किसने दिया? आपका भगत सिंह और बीके दत्त, बटुकेश्वर दत्त भी थे। इन्होंने जब सेंट्रल असेंबली पे 1929 में, अप्रैल 1929 में सेंट्रल असेंबली पे बम फेंका था, तब इन्होंने कहा था इनकलाब जिंदाबाद। B is the right answer. 5 river किस इस राज्य में 5 रिवर, उनको पंजांद बोलते हैं। उस सिस्टम को क्या बोलते हैं? पंजाब। तो किसकी बात हो रही है? पंजाब मीन्स पंजाब। और भाई रावी, ब्यास, सतलुज, झेलम, चेनाब, इनको मिला के क्या बोलते हैं? इंडस रिवर सिस्टम जिसको बोलते हैं एक प्रकार से पंजाब। क्लियर। चलिए, All changes in weather, तो जितने भी धरती पे सारे वेदर में चेंजेस होते हैं किसकी वजह से होते हैं? सन की वजह से। Right answer is sun. Who among the following appoints election commissioner of India, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कौन इलेक्ट करता है उसको, कौन अपॉइंट करता है? President of India. लेकिन भाई प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया तो इलेक्शन कमिश्नर को करता है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, देखो ये हमारा इलेक्शन कमीशन है। इलेक्शन कमीशन में एक तो होगा मुख्य चुनाव आयुक्त, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, वो तो एक होगा, वो कौन है अभी? राजीव कुमार, इनका नाम याद रखना है। दूसरा दो उनके नीचे होंगे उनके सबॉर्डिनेट, जिनको इलेक्शन कमिश्नर बोलेंगे, तो अनूप चंद्र पांडे और अरुण गोयल। क्लियर, अरुण गोयल और अनूप चंद्र पांडे क्या है? Election commissioner. फिर क्लियर हो गया यहाँ से। और जो पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे ये भी इंपॉर्टेंट है, सुकुमार सेन। क्लियर, 25 जनवरी 1950 को हमारा क्या बना था? इलेक्शन कमीशन की स्थापना हुई थी, इसलिए 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे मनाते हैं। और 26 जनवरी 1950 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी। दोनों को याद रखना भाई। Clear, D is the right answer. Playing it my way बहुत इंपॉर्टेंट है, तो किसकी है? सचिन तेंदुलकर की। किसकी है? Playing it by Sachin Tendulkar. ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसमें भी playing time, playing to win, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना आपको। प्लेइंग टू विन दोनों में पता चला, दोनों में फंस गए। प्लेइंग टू विन किसकी है? साइना नेहवाल की, बैडमिंटन प्लेयर है। और playing it my way Sachin Tendulkar की। युवराज सिंह की बहुत important, the test of my life, test of my life बहुत इंपॉर्टेंट, ये इस तरह की बहुत आता है, the test of my life. Sunil Gavaskar की सनी डेज, सनी डेज। क्लियर, तो इन चारों को आपको याद रखना है। आइए, who among the following governor general enacted the law against sati pratha, sati practice के अलावा कौन लेके आया था 1829 में? कौन लेके आए थे भाई? Lord William Bentinck. कौन? Lord William Bentinck. और लॉर्ड विलियम बेंटिंक के बारे में और क्या है, ये first governor general of India थे, first governor general of India. लेकिन अगर first governor general of Bengal हो तो कौन है? कौन है भाई? William Bentinck. तो विलियम, देखो वॉरेन, जो देखो मेरी बात सुनो, जो first governor general of India तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक, जिन्होंने सतीश का राइट आंसर भी यही है। और first governor general of Bengal अगर आए तो कौन हो गया? Warren Hastings. और फर्स्ट वॉइस रॉय ये जो है ना, फर्स्ट वॉइस रॉय, ठीक है। और लॉर्ड डलहौजी ये क्या लेके आए थे? Doctrine of lapse. Doctrine of lapse की पॉलिसी किसने दी थी? इन्होंने, लॉर्ड डलहौजी ने। सबका नाम याद रखना। इनमें लेंथ के हिसाब से आपको बनाना, गंगा सबसे लंबी है नदी, क्या लेंथ है? 25-25, याद रखना आसान है, 25-25, 25-25 लेंथ किसकी है? गंगा की, 25-25, ठीक है, क्लियर। 2525 मतलब 25-25 किलोमीटर है, मीटर नहीं, 2525 किलोमीटर। फिर गोदावरी आ जाएगी आपको 1465, फिर कृष्णा 1400, 1300। तो ये है इनकी सीरियल, क्लियर, ये सीरियल है। A is the right answer. The constitution provided reservation seat for Lok Sabha and state legislative assembly for, तो देखो लोकसभा में और राज्यसभा, लोकसभा में और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में किसके लिए सीट रिजर्व है? तो scheduled tribe, not triber, tribe, scheduled ST के लिए। ST SC के लिए क्या है? ये है। देखो भाई 84 सीट SC के लिए है लोकसभा में और 47 सीट ST के लिए रिजर्व है। ये क्वेश्चन आ चुका है कितनी कितनी है। तो देखो SC के लिए 84 है, ST के लिए 47 है, इसको याद रखना आप भाई। 543 सीट पे इलेक्शन होता है ना, उसमें से 47 और 84 SC ST के लिए रिजर्व है। मोहिनीअट्टम केरला का है, क्लासिकल डांस है, तो किसकी पूजा होती है इसमें? किसकी? विष्णु की। राइट आंसर जी विष्णु, लॉर्ड विष्णु की वर्शिप होती है इसमें। मैडम भिकाजी कामा पहली पर्सन बनी थी जिन्होंने इंडियन जो इंडियन फ्लैग है उसको होस्ट किया था फॉरेन सोयल पे। तो कौन कौन सी 1907 में किया था, कौन सी, कहाँ पे, कहाँ की बात हो रही है? जर्मनी में, स्टुटगर्ट, STUTTGART, Stuttgart city में, जर्मनी में, वहां पे इन्होंने इसको होस्ट किया था इंडियन फ्लैग को पहली बार। भारत के बाहर की बात हो रही है। क्लियर। पोलैंड, वॉर्शो, जलोटी, जलोटी है भाई, वॉर्शो इसकी capital. Sweden, Stockholm, Belgium, Brussels, euro इसकी करेंसी है। जर्मनी, जर्मनी क्या? Berlin. Clear, Berlin. और जर्मनी के जो चांसलर है ऊपर ओलाफ स्कोलेज, ओलाफ स्कोलेज। ठीक है, ये सब चीजें याद रखना भाई। ये अगर आपको लग जाए कि भाई आपकी तैयारी में कुछ कमी रह गई, आपने पेपर अच्छा नहीं हुआ, घबराना नहीं। आपको क्या करना है, तुरंत ट्रेन पकड़ लेनी है हॉस्टल के लिए। यहाँ पे आइए, 100% गारंटी देंगे आपको सिलेक्शन की, इतनी तैयारी करा देंगे, इतनी प्रैक्टिस करा देंगे, डर खत्म हो जाएगा एग्जाम का। ऐसी तैयारी लेके जाओगे एग्जाम में, इतने कॉन्फिडेंस होकर बैठोगे, क्योंकि हमारे यहाँ प्रैक्टिस बहुत होती है भाई, प्रैक्टिस होती है असली, रियल प्रैक्टिस जो होती है वो ऐसी होती है। आप देखोगे हमारे वीडियोज में, यूट्यूब चैनल पर भी आप सारी चीज़ देख सकते हो किस तरह से हम प्रैक्टिस कराते हैं। तो एकदम एग्जाम फोबिया है उसको फिनिश कर दिया जाएगा। सारी सुविधाएं हैं और मंथली फी है, मैं रिपीट कर रहा हूँ, मंथली फी है। पूरा बैग लेके मत आइए पैसों का, महीने के लिए फी पैसे दीजिए और देखिए आपको सूट करता है तो ठीक है। कार्बन डेटिंग, कार्बन डेटिंग से क्या करते हैं? A method of calculating the age of very old object by measuring the amounts different from carbon. तो इससे क्या है, बहुत ही ओल्ड ऑब्जेक्ट है उनकी एज को मेजर किया जाता है, carbon dating. Clear, C is the right answer. Which article of the constitution of India abolish the concept of untouchability? तो किसकी बात हो रही है? आर्टिकल 17 की। आर्टिकल 17, आर्टिकल 18 का क्या काम है? एबोलिशन ऑफ टाइटल्स, जो टाइटल्स थे, उपाधियां थी, उनको अबोलिश किया गया, उनका कोई मतलब नहीं है। फ्रीडम, आर्टिकल 19 में फ्रीडम और एक्सप्रेशन की बात होगी, freedom, right to freedom and expression of opinion. ने मदन मोहन मालवीय किस कौन से है? Banaras Hindu University, Banaras Hindu University. Tapu dance कहाँ का है भाई? अरुणाचल प्रदेश, ईटानगर कैपिटल है अरुणाचल प्रदेश की।
Which of the following not a lagoon lake? Lagoon lake कौन सी नहीं है? पुलिकट है, चिल्का है, वेम्बनाड, डल lake, lagoon lake एक नहीं है। लगून लेक का मतलब क्या हुआ भाई? देखो ये समुद्र के किनारे बसी और इसमें क्या है आपका कोरल रीफ, आइलैंड्स, बैरियर, ये सारे सैंड का एक वो रहेगा और उसकी गहराई भी कम रहेगी, इस तरह की चीजें हैं, इसको बोलेंगे हम एक प्रकार से क्या, लगून लेक। भारत की सबसे बड़ी लेक कौन सी है? वेम्बनाड लेक। कहाँ पे है? केरला में। डल लेक कहाँ है? श्रीनगर में। पुलिकट लेक कहाँ है? तमिलनाडु में। और चिल्का तो उड़ीसा में है। Clear. One Vihar national park कहाँ पे है? वन विहार नेशनल पार्क, तो वन विहार नेशनल पार्क है बच्चों आपका भोपाल में। भोपाल क्या है? Capital city of Madhya Pradesh. Indore लगातार साफ सबसे स्वच्छ सर्वेक्षण में क्लीनेस्ट सिटी रही है छठी बार Indore. Third battle of Panipat 1761 में मराठा के बीच में और किसके बीच में लड़ी गई? अहमद शाह अब्दाली के बीच में। क्लियर, अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच में। देखो भाई बैटल ऑफ पानीपत तो सारी आपको याद रखना। 1526 में पहली हुई, किसके बीच में? बाबर और इब्राहिम लोदी। ठीक है, फिर क्या हुआ 1556 में दूसरी हुई, अकबर और हेमचंद्र विक्रमादित्य। ठीक है, और तीसरी आपके सामने, तीनों को याद रखो भाई, तीनों को डेट याद रखो, किस किस के बीच में याद रखो। Governor general when practice of sati, तो कौन थे? जब प्रैक्टिस ऑफ सती बोले तो कौन थे भाई? William Bentinck. William Bentinck important है भैया। 1829 में। Among the following had written the book Poverty and Un-British Rule India, grand old man of India, Dada Bhai Naoroji ने लिखी, दादा भाई नौरोजी। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, या चटर्जी भी बोलिए या चट्टोपाध्याय, सेम ही बात है। इन्होंने क्या लिखा? वंदे मातरम, नेशनल सॉन्ग जो है हमारा वंदे मातरम जो है, इन्होंने इनके नोवेल जो इनका ग्रंथ है कहाँ से? आनंद मठ से लिखा है, आनंद मठ। ठीक है, इसको याद रखना भाई इस तरह से। क्लियर। चलिए, battle of Chausa fought between Humayun and Sher Shah Suri, तो किसके बीच में कब हुई? 1539, बैटल ऑफ चौसा। ठीक है, चलिए, हड़प्पन साइट राजस्थान में है, तो कौन सी है? कालीबंगन। आलमगिरी तो मेरठ में, उत्तर प्रदेश। धोलावीरा गुजरात में कच्छ डिस्ट्रिक्ट के पास है। क्लियर। बालाकोट, ठीक है, बालाकोट आपको बालाकोट स्ट्राइक होता है जम्मू कश्मीर के पास हुई आपकी, तो C is the right answer. Hostel में एडमिशन लेने से 100% गारंटी, सिलेक्शन की गारंटी हम लोग देते हैं। Sainik school, RIMC, RMS, Navodaya, किसी भी स्कूल एंट्रेंस टेस्ट के लिए। बट एक कंडीशन है हमारी, आपको हमें टाइम देना पड़ेगा। अगर आपको गारंटी लेनी है तो टाइम देना पड़ेगा, और टाइम चाहिए हमें 1 ईयर का। 2 दिन में, 10 दिन में, 1 महीने में, 2 महीने में कोई गारंटी नहीं देने का हम आपको। आपको टाइम देना पड़ेगा, हमसे गारंटी लीजिए। क्योंकि देखो भाई दिसंबर को एग्जाम हो जाता है, दिसंबर जनवरी में, तो हमारा फ्रेश बैच स्टार्ट कब से हो जाएगा? 1 जनवरी से। हमें चाहिए एटलीस्ट 1 साल का टाइम, तब हम आपको गारंटी दे पाएंगे, क्योंकि तैयारी बहुत होती है, सिलेबस बहुत है, रिवीजन बहुत होता है। तो आप हॉस्टल में विजिट करिए, ज्वाइन करिए, सिलेक्शन की गारंटी हमसे ले लीजिए आप। लवानी, लवानी क्या फोक डांस है, कहाँ का? लवानी कहाँ का? महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र का। उत्तर प्रदेश नौटंकी है।
NAUTANKI नौटंकी। हरियाणा सांग, उड़ीसा नुआखोई, क्लियर। राजा परबा आ चुका है, राजा परबा, ठीक है। ये इस तरह के हैं भाई आपके उड़ीसा के। Which of the following festival belong to Assam से कौन सा बिलोंग करता है? तो आसाम से हो गया, आसाम से बिहू, बिहू क्या होगा आसाम से। पोंगल, पोंगल कहाँ का हो गया भाई? तमिलनाडु का। पोंगल कहाँ का? तमिलनाडु का। लोसार कहाँ का है? लोसार सिक्किम, बहुत इंपॉर्टेंट, सिक्किम न्यू ईयर लोसार। चलिए देखो ये हिमालय की रेंज है, तीन हिमालय की रेंज होती है बेसिकली। सबसे ऊपर वाले को क्या बोले? ग्रेटर हिमालय, सबसे ऊपर। फिर कौन हो गया? हिमाचल, मिडल हिमालय, और सबसे नीचे लोअर हिमालय जिनको शिवालिक बोलते हैं। तो कौन सा रेंज हुआ? ये ऑप्शन सही है, ठीक है, C is the right answer. Which of the following battle was fought between Medini Rai और बाबर? मेदिनी राय और बाबर के बीच में कौन सी battle? Battle of Chanderi. Battle of Chanderi कब? 1528, 1528। और आपको एक बात और बता दूं मैं आपको, यहाँ पे जो बैटल ऑफ कन्नौज है, देखो first battle of Panipat 1526, clear, Babur और इब्राहिम लोदी, सेकंड अकबर और हेमू। लेकिन जो तीसरी है बैटल ऑफ ये, सॉरी तीसरी तो हो चुकी है, लेकिन ये बैटल ऑफ कन्नौज ये किसके बीच में? शेर शाह सूरी, शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच में, क्लियर, 1540 में। इसको भी याद रखना, उत्तर प्रदेश में कन्नौज वहां पे। Who advocate that India would be truly independent only when the poorest of the its people become free from human suffering? किसने कहा कि भारत पूरी तरह से तभी आजाद होगा जब जो गरीब लोग हैं उन पे अत्याचार होना बंद हो जाएगा? तो किसने? आपका महात्मा गांधी ने। किसने? महात्मा गांधी। क्लियर। हिंद स्वराज बुक इन्होंने लिखी है, clear. The story of my experiment with truth वो भी इनकी है। डिस्कवरी ऑफ इंडिया इनकी है, क्लियर। सुभाष चंद्र बोस के बर्थडे को हम पराक्रम दिवस के रूप में मनाते हैं, क्लियर, पराग 23 दिसंबर, अंडरस्टैंड। इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी की कौन सी है, इनकी बुक का क्या नाम है? Indira Gandhi, can you tell me what is the name of Indira Gandhi autobiography? Indira Gandhi की भाई जवाहरलाल नेहरू जैसे है, इन्होंने लिखी है। तो इंदिरा गांधी की ऑटोबायोग्राफी क्या है, can you tell me? तो एक्चुअली क्या नाम है? My truth, my truth, मेरा सत्य। In 1982 which one of the following institution was established which is also nodal agency rural credit? तो एक ग्रामीण स्तर पे लोन देता है, तो कौन सा है भाई? नाबार्ड, नाबार्ड। और नाबार्ड का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई। सिडबी लघु उद्योगों को लोन देता है, लखनऊ में है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया मुंबई में हेडक्वार्टर है। शक्तिकांता दास इसके गवर्नर है, ये भी इंपॉर्टेंट है भाई। SBI Dinesh Kumar Khara, DKK। और सरकारी सबसे बड़ा भारत का सरकारी बैंक है State Bank of India. Servant of Indian Society, इसकी स्थापना किसने करी 1905 में? GKG, Gopal Krishna Gokhale, GKG।
The Barabati fort, तो बाराबती फोर्ट को गंगा डायनेस्टी, गंगा नदी के किनारे सिचुएटेड है। तो किसने बनाया इसको, कहाँ पे? उड़ीसा में, कटक में है बाराबती फोर्ट। ठीक है, National Institute of Rice and National Institute of Rice, National Institute on Research on Rice, ठीक है, राइस रिसर्च, जो चावल पे एक प्रकार से जो खोज करेगा उस वो कहाँ पे है? वो भी कटक में, उड़ीसा में। तो बाराबती फोर्ट भी वहीं पे है। D is the right answer. Barabati stadium भी, बाराबती क्रिकेट स्टेडियम भी कहाँ पे? वहीं पे उड़ीसा में। The first population census, देखो पॉपुलेशन सेंसस हर 10 ईयर में होता है, तो पहली बार कब हुआ था? 1872 में, 1872 में। थियोसोफिकल सोसाइटी इंडिया की बात हो रही है, इंडिया में किसने इसको बढ़ावा दिया? एनी बेसेंट ने। सेंसस 2011 अब हो रही, पहली बार कब हुई? 1872 में। अब कितने हुए? 2011 में सेंसस हो रही है, मतलब 2021 में हो रही है, अभी तो कंप्लीट नहीं हुई है। 2011 में जो हुई थी, लोएस्ट फीमेल लिटरेसी रेट कहाँ पे है? तो राजस्थान और बिहार में लोएस्ट है। हॉस्टल आपको विजिट करना है, ज्वाइन करना है, गारंटी सिलेक्शन की हम देते हैं इन सारे स्कूल पर समय आपको हमें देना पड़ेगा। Which right provides for residing and settling in any part, तो कौन सा है? Right to freedom, article 19, article 19(1) में है। क्योंकि देखो राइट टू फ्रीडम बहुत सारी चीजों की है, मुझे घूमने की आज़ादी, मुझे सेटल होने की आज़ादी, मुझे अपने ओपिनियन को एक्सप्रेस करने की आज़ादी। तो जो आर्टिकल 19 के जो सेक्शंस हैं इनमें सारे राइट टू फ्रीडम बताए गए कौन कौन से हैं। तो उसमें राइट रिजाइडिंग और सेटलिंग, तो इसमें कौन सा है? 19, 1 और E, ये इनके पार्ट है, सेक्शंस हैं। तो इसमें है right to residing and settling in any part of the India, clear. D. Saila, Saila folk dance है, कहाँ का है भाई ये? छत्तीसगढ़ का। बैम्बू स्टिक से इसको परफॉर्म किया जाता है। Which of the following deities worship on the occasion Malayalam new year, तो मलयालम न्यू ईयर पे किसका है? Lord Vishnu, Lord Vishnu. Largest national park of India, बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सा है? हेमिश नेशनल पार्क, लद्दाख में है भाई, लद्दाख। और ओल्डेस्ट 1936 में हेली नेशनल पार्क, जिसको जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क भी बोलते हैं। सुंदरबन वेस्ट बंगाल में हो गया। और गिर नेशनल पार्क कहाँ पे आपका? गुजरात में है, कच्छ डिस्ट्रिक्ट में, गुजरात गिर में, गिर डिस्ट्रिक्ट गुजरात कच्छ के पास। और एशियाटिक लोयन भारत का ओनली नेशनल पार्क जहाँ पे एशियाटिक लोयन आपको मिलेंगे। रेड पांडा के लिए कौन सा है? कंचनजंगा नेशनल पार्क, और कहाँ पे है? सिक्किम में, क्योंकि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कंचनजंगा, और वो भी कहाँ है? सिक्किम में। नवेगांव नेशनल पार्क महाराष्ट्र में। Papikonda Andhra Pradesh. A needle floating on the surface of the water, बहुत अच्छे इस तरह के बहुत आते हैं भाई, RIMC इनका मास्टर है इन क्वेश्चंस का। सरफेस टेंशन, इन क्वेश्चंस का RIMC master है। RIMC को इन क्वेश्चंस को मुझे लगता है कि एक ऐसा खजाना है जहाँ से वो निकालता है और तुरंत सुई सी चुभो देता है बच्चों को एग्जाम में, और बच्चे उससे क्या होता है, बेहोश हो जाते हैं इस तरह के क्वेश्चन से। इस तरह की नीडल इंसर्ट करता है बच्चों के अंदर और बच्चों को लगता है यार ये तो नहीं है, इस पे जाते हैं बच्चों का ध्यान। तो इसको ध्यान रखना भाई, सरफेस टेंशन है।
Recently India sign an MOU with which country? Reintroduction of cheetah, चीता को रीइंट्रोड्यूस किया गया तो कौन सा हुआ? नामीबिया। वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, सबसे इंपॉर्टेंट है। और कौन से नेशनल पार्क में? कूनो नेशनल पार्क। और कूनो नेशनल पार्क कहाँ है? एमपी में। और नामीबिया की कैपिटल है विंडोक। क्लियर। घाना अकरा है, केनिया नैरोबी है, ऑस्ट्रेलिया केनबरा है। The conversion between the solid and gaseous phase of matter with no intermediate liquid, तो सॉलिड से सीधा गैस में बदलना, उसको क्या बोलेंगे? Sublimation. Which viceroy introduce Vernacular Press Act 1878 में? कौन सा? Viceroy Lord Lytton. In legislative matter both house Lok Sabha and Rajya Sabha enjoy equal power except, देखो कानून बनाने के मामले में राज्यसभा और लोकसभा के पास इक्वल राइट्स हैं, समान अधिकार है, लेकिन एक केस में सिर्फ एक ऐसा बिल है जिसको केवल लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, तो कौन सा है? Money bill. Money bill, there is no need to introduce this bill in Rajya Sabha. Clear. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है RIMC के लिए, इस तरह का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक जरूर कर लीजिए, क्योंकि आहुति अगर जो बच्चे सारे देख के जाएंगे, मैं आपको गारंटी देता हूँ 50 प्लस मार्क्स उनके कहीं नहीं जाने। 50 रिवीजन अच्छे से करना पड़ेगा आपको, वीडियो अच्छे से देखनी पड़ेगी, क्वेश्चन बहुत होते हैं, 100 क्वेश्चन के आसपास होते हैं एक वीडियो में भाई, 50 तो सीधे रहते हैं और 50 उसके आसपास के 100 क्वेश्चन आपको डायरेक्ट मिलेंगे। हॉस्टल में सिलेक्शन की गारंटी अगर आप हमें टाइम देंगे, एक साल का टाइम आपको देना पड़ेगा। हालांकि हम लोग तो कह रहे हैं छोटे एग्जाम में नवोदय में तो हम 6 महीने में भी सिलेक्शन करा देंगे, बट टाइम तो देना पड़ेगा, एक महीने में कुछ नहीं होगा। क्वेश्चन होगा भंडार सीरीज है, ये भंडार सीरीज है भाई, सारे पैक हैं हमारे। ये RMS के लिए बिल्कुल पैक है, ये RMS बिल्कुल अभी हॉट है क्योंकि RMS की एग्जाम डेट फिक्स हो चुकी है। RIMC के लिए ये इनको परचेज कर लीजिए, इनसे आपकी राह आसान हो जाएगी। लाइव क्लास ये भी कोई भी चीज़ चाहिए आपको यहाँ से आप कर सकते हैं। सो स्टूडेंट मिलते हैं नेक्स्ट आहुति में। Thanks for watching.